Hello, welcome to my channel. और पिछली वीडियो तक हमने देखा कि किस तरीके से प्रोजेक्ट हम क्रिएट करते स्प्रिंग में, पूरा बैकएंड कैसे रेडी कर सकते डेटाबेस के साथ। और इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हम इसको टेस्ट कैसे कर सकते हैं। तो टेस्टिंग के लिए जो मैं एप्लीकेशन यूज़ करने वाला हूँ उसका नाम है postman. अच्छा, हो सकता है काफ़ी लोगों के पास ये एप्लीकेशन ना हो, तो इसको आपको करना पड़ेगा डाउनलोड। आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जा सकते हो और विंडोज़ पे जा सकते हो अगर विंडोज़ है तो, या फिर मैक ओएस है। ये ऑफिशियल साइट है postman की, उस पर आप जा सकते हो। ये और कुछ इस तरीके से यहाँ पर आपको मिल जाएगा विंडोज़ 16 बिट। इसको डाउनलोड करना है और कुछ भी चेंजेस नहीं करने, सिर्फ नेक्स्ट और नेक्स्ट दबाना है, एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाएगी। इसमें कुछ भी अलग से सेटिंग नहीं करनी है। कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा। और अब मैं बताने वाला हूँ कैसे आप टेस्ट कर सकते हो। तो सबसे पहले यहाँ पे आपको टाइप करना पड़ेगा अपना यूआरएल। तो आपको याद होगा एप्लीकेशन बनाते टाइम हम जाते हैं यहाँ पर कौन सी एप्लीकेशन डॉट प्रॉपर्टीज़ फाइल में, तो हमने एक सर्वर का पोर्ट लिख रखा था, ठीक है। तो जैसे मैंने 9191 यूज़ करा, तो मैं यहाँ पे क्या लिखूँगा, H T T P H T T P colon slash slash local host nine one nine one, और इसके बाद मैं कोई भी एक राउट स्पेसिफाई कर दूंगा जो भी मैं काम करवाना चाहता हूँ। तो अब इसको मैं समझ समझते कैसे हैं वो बताता हूँ। मैं आऊँगा कहाँ पर, कंट्रोलर नाम के फोल्डर में, ठीक है, प्रोडक्ट कंट्रोलर। अब यहाँ पर देखो, एक मैंने एक बना रखा है क्या, पोस्ट रिक्वेस्ट के लिए, पोस्ट गेट, ये सारी बेसिक चीज़ें तो शायद पता होगी अगर बैक एंड डेवलपमेंट कर रहे हो। पुट का मतलब होता है मॉडिफाई के लिए, डिलीट का मतलब होता है डिलीट करना, गेट का मतलब होता है एक्सेस करना, और पोस्ट का मतलब ऐड करना, ठीक है। तो जैसे मैंने एक यहाँ पे बना रखा है पोस्ट, तो स्लैश ऐड प्रोडक्ट डालूँ मैं और पूरा स्कीमा दे दूँ। और जैसा कि आपको ध्यान हो, मैंने क्या करा था, मैंने एक चीज़ बोली थी इसका स्कीमा बनाते वक्त कि हम आईडी कभी पास नहीं करेंगे, कभी भी नहीं, हम सिर्फ नेम, क्वांटिटी और प्राइस पास करेंगे, ठीक है। तो अब चीज़ को ध्यान से देखना। सबसे पहले मैं यहाँ पे सिलेक्ट करूँगा मेथड क्या है, पोस्ट, और यहाँ पे जो भी राउट था उसमें हमने पहले तो 9191 हमारा पोर्ट दे दिया। अब इसके आगे हम राउट स्पेसिफाई करेंगे, क्या वो क्या था, स्लैश ऐड प्रोडक्ट, ठीक है। अब इसके बाद हम यहाँ पर डेटा भेजना चाहते हैं, तो यहाँ पर हम सिलेक्ट करेंगे क्या, बॉडी, और बॉडी में यहाँ पर हम फॉर्मेट हमेशा जेसन, जेसन सेलेक्ट होने दे, जेसन सेलेक्ट करके छोड़ देंगे, ठीक है। और यहाँ पर हम टाइप कर देंगे ये जो भी तीन डेटा वैल्यूज़ है, क्या क्या, नेम, क्वांटिटी और प्राइस। तो जैसे मैं इसको थोड़ा सा एडिट कर देता हूँ, मैं अभी के लिए वॉशिंग मशीन डाल देता हूँ, वॉशिंग मशीन, ठीक है, और क्वांटिटी वन, ठीक है, और इसको ग्यारह सौ कर देता हूँ, ठीक है, और इसको मैं कर दूंगा सेंड। हम्म, क्या हो गया, ठीक है, वो कैमल केस था, एड पी कैपिटल था, ठीक है, इन चीज़ों का भी ध्यान रखना। और इस तरीके से जो डेटा है वो हमारे स्टोर हो चुका है, ये आईडी ऑटो जनरेटेड है, और उसके बाद ये नाम और ये जो भी चीज़ें, ये हमने जैसे डबल दिया था यहाँ पर एज अ डेटा टाइप, तो डॉट ज़ीरो उसने मतलब डेसिमल वैल्यू अपने आप लगा दी है, ठीक है। अब हमारा ये ऐड हुआ है कि नहीं डेटाबेस में, उसको चेक करने के दो तरीके हैं। सबसे पहला तो क्या हम गेट रिक्वेस्ट ही चला के देख लें जो हमने बना रखी है, क्या स्लैश प्रोडक्ट्स, स्लैश प्रोडक्ट्स चलाएंगे तो वो सारी जितने भी प्रोडक्ट अभी तक ऐड हुए हैं वो दिखा देगा। पर मैंने कुछ और भी चीज़ें उसमें ऐड कर रखी हैं, पर इसको कर लेते हैं, प्रोडक्ट वाले राउट को चला लेते हैं। अच्छा, प्रोडक्ट, और यहाँ पे नाम दे दो स्लैश, यहाँ पर मैं नाम दूंगा, जैसे वॉशिंग मशीन ऐड करी तो वॉशिंग मशीन है या नहीं, ठीक है। और ये क्या एक तरीके से गेट रिक्वेस्ट है, इसको फायर करके देख लेते हैं, ठीक है। तो ये मिल रहा है रिटर्न में, मतलब हाँ है, ये पूरी डिटेल मिल रही है। फिर भी देखना चाहते हो प्रोडक्ट्स तो देख लो एक बार प्रोडक्ट्स वाला राउट चला के, क्या है राउट, हम्म, स्लैश प्रोडक्ट्स, अच्छा दो बार टाइप कर दिया, ठीक है, कुछ इस तरीके से। इस तरीके से जो मैंने कुछ दो तीन चीज़ें ऐड कर रखी हैं वो सारी चीज़ें दिख जाएगी। इसी तरह आप सारे राउट चला के देख सकते हो, मॉडिफाई वाला भी कुछ इसी तरीके से चला के देख सकते हो। इसके अलावा एक और तरीका क्या हो सकता है, आप mysql में ही देख लो ना सीधे कि जो भी आप डेटा वगैरह मैनिपुलेशन कर रहे हो वो चीज़ वहाँ पे हो रही है या नहीं हो रही है। ये पासवर्ड डाल दो, शो डेटाबेसेस।
Use Java web show tables. और हमने टेबल कौन सी यूज़ करी थी, प्रोडक्ट अंडरस्कोर टेबल। तो select star from product underscore T B L. इस तरीके से ये देखो हमारे जो भी डेटा है वो स्टोर होते जा रहा है और हमें यहाँ पर दिख जाएगा हमारे mysql में। तो बस यही था, इस तरीके से आप प्रोजेक्ट बना सकते हो और टेस्ट कर सकते हो। इसके अलावा कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में छोड़ देना। Thank you. और अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो सीरीज़ पूरी अच्छी लगी हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब कर देना चैनल को।